Vocab season one root word का तांडव एपिसोड 23 आज का रूट वर्ड है कैको। डियर स्टूडेंट्स याद रखेंगे C A C O caco. Caco का मतलब होता है बैड या हार्स। बैड या हार्स का हिंदी मीनिंग होता है बुरा, कर्कश, कुरूप। तो याद रखेंगे, जिस भी इंग्लिश शब्द में आपको कैको दिख जाए, जिस भी इंग्लिश शब्द में आपको कैको दिख जाए, वो शब्द अर्थ देगा बुरा का, कर्कश का या कुरूप का। तो जिस भी इंग्लिश शब्द में केको दिख जाए, वो शब्द मीनिंग देगा बैड अर्थात बुरा का। हमारा पहला वर्ड है कैकोफोनी। डियर स्टूडेंट्स, कैकोफोनी दो चीजों से मिलकर बना, कैको प्लस फोनी। कैकोफोनी दो चीजों से मिलकर बना, कैको प्लस फोनी। कैको मतलब होता है बुरा, फोनी फोन से आया, फोन मतलब आवाज। तो कैको मतलब बुरा, फोन मतलब आवाज, बुरा आवाज। तो ऐसा व्यक्ति जिसका आवाज बहुत बुरा हो या वह जिसका आवाज सुनने में बड़ा ही खराब लगता हो, जिसका कर्कश आवाज हो, है नहीं, तो बैड साउंड या हार्श साउंड बोलेंगे हम लोग इसको, हार्श या बैड साउंड। तो याद रखेंगे, जैसे कौवा, तो ये जो कौवा है इसका आवाज कैसा है, तो कैकोफोनी है, याद रखेंगे। हाँ, क्रो is a cacophony. तो क्रो जो है, क्रो का, कौवा का आवाज क्या होता है, कर्कश होता है, बुरा होता है, अच्छा नहीं लगता, तो कौवा का आवाज कैकोफोनी कहलाएगा। वहीं कोयल, कोयल बहुत ही मीठी गाती है, तो कोयल का आवाज कैकोफोनी नहीं, यूफोनी होगा। क्या होगा? Euphony, E U P H O N Y, eu मतलब गुड, अच्छा। पिछला एपिसोड में हम बता चुके हैं। चलिए हमारा अगला वर्ड है कैकोग्राफी। कैकोग्राफी दो चीज़ों से मिलकर बना, कैको प्लस ग्राफी। कैको मतलब बुरा, ग्राफी ग्राफ से आया, ग्राफ मतलब होता है लिखना, बुरा लिखना, जो बुरा लिखता है, अच्छे से नहीं लिख पाता, जिसका राइटिंग नहीं बनता, तो याद रख कैकोग्राफी मीन्स बैड राइटिंग होता है, है ना। तो कैकोग्राफी मीन्स बैड राइटिंग या बैड हैंड राइटिंग भी बोल सकते हैं। हमारा अगला वर्ड है केकोडीमन। केकोडीमन दो चीज़ों से मिलकर बना, केको प्लस डीमन। केको मतलब बुरा, डीमन मतलब शैतान, शैतान तो खुद भाई बुरा होता है, तो याद रहे, शैतान तो बुरा होता ही है, लेकिन उसमें भी लगा दिया केकोडीमन, मतलब बहुत ज़्यादा बुरा वाला शैतान, अ बैड डीमन, है ना, या डीमन भी बोल सकते हैं शैतान। चलिए हमारा अगला वर्ड है केकोफोबिया। केकोफोबिया दो चीज़ों से मिलकर बना, केको प्लस फोबिया। केको मतलब बुरा, फोबिया मतलब डर, बुरा से जो डरता है, हैं, बैड, बैड से जो डरता है। तो यहाँ याद रखेंगे कि यहाँ पर केको मतलब होता है अगली, कुरूप, बदसूरत। तो याद रहे बदसूरत शकल से जिसको से डरना, तो याद रहे बदसूरत शकल से डरना वो केकोफोबिया कहलाता है। केको मतलब बुरा, कर्कश, कुरूप, फोबिया मतलब डर। तो बुरे शकल से या बुरा चीज़ों से बोल सकते हैं, अगलीनेस, कुरूपता से जिसको डर लगता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, केकोफोबिया। तो फियर ऑफ अगलीनेस, कुरूप चीज़ों से जिसको डर लगता है वो केकोफोबिया कहलाता है। हमारा अगला वर्ड है केकोटोपिया। केकोटोपिया दो चीज़ों से मिलकर बना, केको प्लस टोपिया। केको मीन्स बुरा, टोपिया वर्ड एक्चुअली प्लेस, स्थान, पोजीशन के लिए यूज होता है, याद रखेंगे। Cacotopia is made by two words, caco plus topia. Caco means बुरा, टोपिया जो है वो प्लेस, जगह, स्थान के लिए यूज होता है। तो बुरा स्थान, याद रहे, केकोटोपिया मीन्स बुरा स्थान, ऐसा जगह जो जहां बहुत ज़्यादा बुराई है, मतलब बुराई जितना हद तक हो सकता है, है ना, उस तरह का बुराई जहां पर होता है वो केकोटोपिया कहलाता है। A place where everything as bad as it can be, तो a place where everything is as bad as it can be, तो ऐसा जगह जहाँ पर हर चीज़, मतलब हर चीज़ में बुराई हो, जहाँ तक हो सकता है, नहीं मतलब जितना बुरा हो सकता है, तो बहुत ज़्यादा बुरा जगह जो होता है वो उसको क्या बोलते हैं, केकोटोपिया। I hope समझ में आया होगा, बहुत ही आसान वर्ड है केको। केको शब्द है हमारा रूट वर्ड, केको मीन्स बुरा, केकोफोनी बुरा आवाज़ हो जाएगा, केकोग्राफी बुरा लिखना, घटिया लिखना, बैड राइटिंग, केकोडिमन बुरा शैतान, शैतान तो बुरा होता ही है, केकोफोबिया जिसको अगलीनेस, कुरूपता से डर लगता है, केकोटोपिया जो बुरा जगह होता है उसको केकोटोपिया बोलते हैं। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में।